Hello, second standard, subject English grammar, lesson number 18, the present continuous tense. क्या कहते हैं इसको? The present continuous tense. ध्यान से सुनिएगा सब। I am going to school. क्या है फिर से? I am going to school. अब नीचे का पढ़ रहे हैं, इसका मीनिंग क्या होगा पता है? I am going to school, इसका मतलब ये है कि मैं स्कूल जा रही हूँ। मैं स्कूल जा रही हूँ। ठीक है, अब इसका देखते हैं नीचे क्या लिखा है। आप याद रखना, इसमें कहा है कि मैं स्कूल जा रही हूँ। The above sentence means, ठीक है, अब इस सेंटेंस का जो मीनिंग है वो आपको इंग्लिश में बता रहे हैं, सुनना। That the speakers of the sentence. अब मैंने आपको कहा था स्पीकर्स क्या होता है? स्पीकर यानी कि जो बोलता है वो। अब इस सेंटेंस में स्पीकर कौन है? अब सेंटेंस क्या है? मैं स्कूल जा रही हूँ। जो बोलता है वो स्पीकर है, यानी कि मैं, ये जो है वो बोल रहे हैं ना कि आई, ठीक है, तो उसको क्या कहते हैं? आई को स्पीकर कहते हैं। तो अब है speaker of the sentence is on the way to school right now, यानी कि ये जो स्पीकर है, ठीक है, वो है स्पीकर, वो अभी स्कूल जा ही रहा है, वो रुका नहीं है, उसका स्कूल जाना कंटिन्यू है। ठीक है, इसका मतलब ये हुआ कि अगर कोई भी एक्शन है ना, खाना पीना, दौड़ना, उठना, चलना, बैठना, कूदना, eat, sit, write, jump, walk, sleep, वो सब क्या हुआ? Action word. तो अब ये जो एक्शन है अगर चालू ही रहते हैं हमारे, तब जो स्पीकर है स्पीकर है वो उस, वही स्पीकर वो एक्शन यूज़ करता है, तो उसका मतलब ये हुआ कि स्पीकर जो एक्शन यूज़ करता है वो चालू ही होता है, तो उसको कहते हैं हम प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस। अब इसके बारे में और थोड़ा आगे देखें। अब ये जो है I am going to school, क्या लिखा है? I am going to school. अब इसमें the verb am going, अब क्या कहा है इसमें कि ये जो एम गोइंग है, ठीक है, वो क्या है? वर्ब है। ये एम गोइंग है वो क्या है? वर्ब है। याद रखना है कि ये एम गोइंग है वो क्या है? वर्ब है, ठीक है। The verb am going in this sentence indicates that, अब इस सेंटेंस में ये जो एम गोइंग है वो ये इंडिकेट, इंडिकेट यानी कि दिखाना, निर्देश करना है। ये एम गोइंग वो ये बताता है कि the act of going is in progress at the present time, ठीक है। अब ये जो एम गोइंग है उससे हमको ये पता चल रहा है कि अभी प्रेजेंट टाइम यानी कि अभी ये वाला जो एक्शन है जाने का, स्कूल जाने का, वो अभी प्रोग्रेस है, प्रोग्रेस में, प्रोग्रेस में है, यानी कि वो एक्शन चालू ही है। जैसे कि मैं अभी आपको पढ़ा रही हूँ तो क्या होगा? I am teaching you, है ना। आप लोग अभी सब सुन रहे हो तो सुनना क्या होता है? लिसन। तो you are listening. इस तरीके से और भी आगे देखें क्या है। So the verb am going, ये वर्ब कौन सा है? ये वाला एम गोइंग, ठीक है। So the verb am going is, ठीक है, ये एम गोइंग जो वर्ब है वो क्या है? उससे हमको पता चलता है कि सेंटेंस कैसा है। सेंटेंस है the present continuous tense. जब भी भी आपको सेंटेंस में ऐसा आईएनजी वाला दिखता है तो आप समझ जाना कि ये सेंटेंस कैसा है, प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस है।
ये सेंटेंस कैसा है? प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस है और और यानी कि या तो, ठीक है, और यानी कि या तो। अगर आईएनजी दिखेगा सेंटेंस में तो वो सेंटेंस प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस है या तो फिर प्रेजेंट प्रोग्रेसिव टेंस है। कंटिन्यू कंटिन्यूस क्या हुआ उसका मीनिंग? वो चालू ही है। और प्रोग्रेसिव उसका भी मीनिंग वही हुआ कि वो जो एक्शन है अभी वो चालू ही है, ठीक है। ये दोनों एक ही नाम है, the present continuous tense and the present progressive tense, ये दोनों एक ही नाम है। फिर क्या लिखा है? The present tense form of be, ठीक है। अब उसमें कैसा था? एम गोइंग था, तो ऐसा नहीं होता है ना, कभी एम भी आ सकता है, कभी इज भी आ सकता है और कभी आर भी आ सकता है। तो ये एम इज आर जो है वो तीनों क्या है पता है? ये तीनों बी के फॉर्म है। उसको ऐसा बोला जाता है कि present tense form of be am is are, यानी कि अगर कोई भी सेंटेंस प्रेजेंट टेंस में है तो उसके बी के फॉर्म है वो एम इज आर है, ठीक है। आई के साथ एम होगा, फिर ही she it उनके साथ हम इज यूज करते हैं, फिर आर किसके साथ आता है? प्लूरल के साथ, है ना। अब फिर से देखें, the present tense form of be am is are and I N G form of any action verb, यानी कि प्रेजेंट टेंस फॉर्म का जो बी है उसके कौन कौन से हैं प्रेजेंट टेंस फॉर्म के बी के फॉर्म एम इज आर. और अगर किसी भी एक्शन वर्ब में अगर आईएनजी हम उसके साथ ऐड करना है, ठीक है, एम इज आर और उसके साथ जो भी हम एक्शन करेंगे, जैसे कि आप खाते हो तो खाने को क्या कहते हैं इंग्लिश में? ईट, तो उसके पीछे हम क्या लगा देंगे? ईट का स्पेलिंग पता है ना क्या होता है ईट का स्पेलिंग? ई ए टी, तो उसके पीछे हम क्या लगा देंगे? I N G, तो क्या हो जाएगा? ईटिंग, ठीक है। वैसे ही अब उसके बाद देखें अब किसी भी सेंटेंस में अगर आपको एम is are और ये I N G form दिखेगा एक्शन वर्ब का टुगेदर यानी कि दोनों, ये एम is are और ये I N G form दिखेगा एक्शन वर्ब के साथ दोनों, तो आप समझ जाना कि वो सेंटेंस कैसा है, प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस। ठीक है, अगर आपको किसी भी सेंटेंस में am is are plus action verb होता है, खाना पीना उठना दौड़ना बैठना कूदना चलना सोना, है ना, उन सब के पीछे अगर I N G लगा है तो वो क्या हो जाएगा, प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस। अब जैसे कि ये जो सारे हैं ना, वो सारे एक्शन वर्ड है। देखो, प्ले यानी कि खेलना, सिंग गाना, जंप कूदना, टेल कहना, फ्लाई उड़ना, गो तो जाना, ये सब क्या है, एक्शन वर्ब है, है ना, एक्शन वर्ब सारे। अब हमको क्या करना है, ये जो सारे एक्शन वर्ब है ना, ये सारे, उनके पीछे हमको ये आईएनजी लगाना है। अब हेडिंग भी क्या है हमारी, add ING to the end of the action verbs. End यानी कि ये जो खत्म हुआ ना, इधर हमको लगाना एंड में, ये जी के बाद में, जी के बाद में, पी के बाद में, एल के बाद में, वाई के बाद में और ओ के बाद में, इसको कहा है एंड। ठीक है, add I N G to the end of the action verbs, यानी कि ये जो एक्शन वर्ब्स हैं उनके एंड में हमको I N G लगाना है। तो चलो हम लगाते हैं, लगाएँ, जैसे कि प्ले प्लस I N G लगा दिया तो वो क्या हो गया, देखो ये प्ले और फिर पीछे I N G है ना, प्लेइंग हो गया। क्या हो गया, प्लेइंग। फिर सिंग, उसके पीछे I N G लगा दिया तो क्या हो गया, सिंगिंग। अब प्लेइंग का मीनिंग क्या होगा पता है, खेल रहा है, मतलब उसका खेलना अभी चालू ही है, खेल ही रहा है वो। सिंगिंग यानी कि गा रही है, मतलब उसका गाना अभी चालू ही है, वो गा रही है।
जंपिंग, है ना, देखो जंप का जंप, फिर आईएनजी का आईएनजी, सब में वैसा ही है क्योंकि हम ऐड कर रहे हैं। जंपिंग ये कूदना, मतलब वो कूदे ही जा रहा है, कूदे ही जा रहा है। अब ये क्या है? Tell plus I N G telling, मतलब कह रहा है, वो कह ही रहा है, कहना उसका चालू ही है। फ्लाइंग यानी कि उड़ रहा है, उड़ना भी उसका चालू ही है। जैसे काइट, काइट इज फ्लाइंग, है ना, मतलब काइट जो है वो उड़ी ही जा रही है, उड़ी ही जा रही है। तो उसके लिए क्या यूज होगा? आईएनजी। जैसे कि going, go plus ING, तो going, I am going to school था ना, तो वो स्कूल जा ही रही है, है ना, रुकी नहीं है, बैठी नहीं है, कहीं भी खड़ी नहीं है, उसका स्कूल जाना चालू ही है, इसलिए क्या लिखा है? I am going. तो ये थी हमारी आज की एक्सरसाइज। इस वीडियो को बार-बार, अ, देखकर लर्न करना है, रिवाइज करना है, ठीक है। और फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में इसके रिमेन पार्ट के साथ। Okay, thank you students.